EXCELLENCE LEARNERS के इस ऑनलाइन English क्लासरूम में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए व्याख्या कर रहा हूँ एक पोम The chimney sweeper. यह पोएट्री लिखी गई है william Black के द्वारा। यही है william Black, इस पोएम के कंपोजर, इस पोएम के पोएट। william Black वस्तुतः इंग्लैंड के, के रहने वाले थे। ये केवल पोएट ही नहीं बल्कि एक पेंटर भी थे। तो इस कविता में इन्होंने बड़े सुंदर ढंग से पेंट किया है अपने शब्दों के माध्यम से। 1700 से 1800 के बीच का लंदन का जो एक सामाजिक स्टेटस था, जहां की chimney sweeper, छोटे-छोटे बच्चे chimney sweeper का काम किया करते थे, उसके पेन को, उसके सफरिंग को, उसके इनोसेंस को इनफैक्ट बड़े ही सुंदर ढंग से इन्होंने इसमें प्रस्तुत किया है। इस पोएट्री का सेटिंग, जैसे मैंने कहा, अठा-, 1700 से 1800 के बीच के इंग्लैंड का है। और टोन ऑफ द पोम अगर मैं कहूँ तो इनोसेंस एंड ट्रस्ट का है। एक छोटे बच्चे का इनोसेंस, उस बच्चे का ट्रस्ट, दोनों मिलकर बड़ा ही ड्रामेटिक आयरोनी को यहाँ पर क्रिएट करता है। तो आज इस पोम को मैं आप लोगों के सामने प्रस्तुत करूंगा, व्याख्या करूंगा। लेकिन व्याख्या शुरू करूं इसके पहले अन्य दिनों की तरह आज भी मैं आप लोगों के लिए से रिक्वेस्ट करूंगा, जिन लोगों ने अब तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, please go ahead and subscribe my channel and the time don't forget to hit on this bell icon, right. बड़े ही सुंदर आपकी पोएट्री है, तो चलिए आज इसकी व्याख्या करते हैं, ठीक है। पोएट शुरू कर रहे हैं। When my mother died, I was very young, and my father sold me while yet my tongue could scarcely cry, weep, weep, weep. So your chimney I sweep, and I, sh-, I and in shoot I sleep. First stanza में ही पोएट ने chimney sweeper के पेन को यहाँ पर स्केच आउट किया है, पोर्ट्रेट किया है, बताया है।
ये क्या कह रहा है chimney sweeper? When my mother died, जब मेरी माँ मर गई थी, I was very young, उसमें मैं बहुत ही छोटा बच्चा था। कितना छोटा बच्चा था ये आगे बता रहे हैं। और इस बीच में क्या हुआ, my father sold me with while yet my tongue could scarcely cry weep weep weep. मैं इतना छोटा था कि मैं अच्छे ढंग से रो भी नहीं पा रहा था। स्केयरली मतलब मुश्किल से, टंग मतलब जीभ, मेरी जीवा, मेरी जीभ उस समय मुश्किल से रो भी, भी नहीं पा रही थी कि मेरे पिताजी ने मुझे बेच दिया, है ना। So your chimney I sweep and I soot I and in soot I sleep. और इसलिए मैं आपका चिमनी साफ कर रहा हूँ। और शूट मतलब होता है कालिक, धुआँ के साथ जो वह काला सा जो कहीं पर लगातार धुआँ जाता है, देखते हैं ना, काली छा जाती है, उसको ही कहा जाता है शूट। तो दिन भर काम करते करते पूरे कपड़े मैले कुचैले गंदे और काले हो जाते हैं, इसलिए वह कह रहा है कि मैं इसी सूट में सो भी जाता हूँ, राइट। अपने दुख का कारण पहले स्टेंजा में पोएट ने बताया उस बच्चे के माध्यम से। There is a little Tom Drake who cried when his head was curled like a lamb's back was shaved. So I said, Hush, Tom, never mind it, for when your head is fair, you know that the soot can't spoil your white hair. वाह, दुख में भी अपनी आशाओं को नहीं त्यागना चाहिए, यह स्टेंजा बता रहा है। We should find out the matter to enjoy even in the pain. So there is a little Tom, एक छोटा बच्चा है जिसका नाम टॉम है, वह रो रहा है। क्यों? उसके बाल छील दिए गए हैं। कैसे? लाइक ए लैम्स बैक, जैसे कि लैम्स मतलब होता है मेमना, भेड़ के बच्चे को लैम्ब बोलते हैं, उसके बाल को भी शेव कर दिया जाता है ताकि उससे ऊन मिलता है और ऊन से हम लोग का कपड़े वगैरह बनते हैं। तो जिस तरह से उसके बाल शेव कर दिए जाते हैं, वैसे ही टॉम का बाल भी शेव कर दिया गया था और वह बेचारा रो रहा था। आपको भी याद होगा बचपन में जब कभी बड़े-बड़े बाल काट दिए जाते थे तो कितना दुख होता था। वह भी बाल सुलभ दुख उसके पास भी है, लेकिन यह chimney sweeper उम्र तो छोटा है लेकिन अनुभव हो गया है और थोड़ा सा बुद्धि का प्रयोग करके कह रहा है हश। हश मतलब क्या होता है? एक साउंड है जो कह रहा है, पत नहीं कहते हैं, अरे क्यों रोता है, तो सीधा से बोल रहा है हश टॉम, नेवर माइंड, बुरा मत मानो। For when your head is bare, bare मतलब खाली, अब तुम्हारा हेड क्या है, बेयर है, तो लेकिन क्या होगा, you know what the soot can not spoil your white hair, लेकिन अब तुम्हारे इस हेयर को शूट जो है, कालिख जो है, बर्बाद नहीं कर पाएगी। क्यों नहीं कर पाएगी? क्योंकि अब तो तुम तो बाल है ही नहीं, तो बर्बाद क्या होगा। यह कहकर उसे वह कंसोल कर रहा है, सांत्वना दे रहा है। Next stanza, and so he was quiet, and that very night as Tom was sleeping he had such a sight that thousand of sweepers, Dick, Joe, Ned and Jack, were all them lock-, locked in coffin of black. और फिर उस रात में देखिए क्या हुआ, सपना देखता है। सपना क्या है? एक ड्रीम, होप ही तो है। वो क्या देख रहा है? He was quite, वो शांत है। And that very night, so he was quiet, अब जो टॉम था वो शांत हो चुका है। एंड that very night, और उसी रात को, एज टॉम वाज स्लीपिंग, जब टॉम सो रहा था, he had such a sight. Sight मतलब यहाँ पर है ड्रीम। उसने एक ड्रीम देखा। कैसा dream? That thousand of sweepers, Dick, Joe, Ned and Jack, they are the name of some sweepers. इस तरह का नाम डालकर पोएट हमें बता रहे हैं कि वहाँ एक नहीं है, वहाँ के कल्चर में ही एक ऐसी बात हो रही है कि उस समय जो घर में चिमनी रहा होता था ना, चिमनी को साफ करने के लिए ऐसी कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी हमारे। तो उस समय के लोग क्या करते थे, उस चिमनी को साफ करने के लिए छोटे-छोटे बच्चे का उपयोग करते थे, क्योंकि वो बड़ा ही नौरो होता था, सकरा सा होता था उसमें, और बच्चे उसमें ढुक कर अपने ब्रश से साफ करते थे। इसलिए बता रहा है that thousand of sweepers, वहाँ की परिपाटी ही थी ऐसी, कोई एक नहीं अनेकों थे। और कुछ एक नाम यहाँ पर पोएट ने हमारे सामने रखे हैं, वह है Dick, Joe, Ned, Jack, all of them locked upon in coffin of black. Coffin मतलब जिसमें कि डेड बॉडी को रखा जाता है। सचमुच बच्चे को यहाँ पर तो डेड ही कर दिया जाता था, है ना। तो उस डेड, उस कॉफिन जो कि ब्लैक कलर का कॉफिन था, उसमें सारे बच्चे सोए हैं। ऐसा सपना किसने देखा? टॉम ने। अगला stanza, and by came an angel who had a bright key, and he opened the coffin and set them all free. Then down a green plain, leaping, laughing they run, and wash in river and shine in the sun. फिर सपने में क्या देखता है? And by, and by came an angel, फिर एक एंजल आती है, एक परी आती है, who had a bright key, उसके हाथ में एक चमकीली सी चाबी है। And he opened the coffin, उसने उस कॉफिन को खोला, and set them all free. Set them free मतलब छोड़ देना, मुक्त कर देना, उन लोगों को आजाद कर दिया।
Then down the green plain, फिर कहाँ वे लोग चले गए? नीचे घाटी में, जहाँ हरी भरी घाटियाँ थी। और फिर अब तक तो बच्चे नहीं थे वे लोग, अब तक तो वह मजदूरी का काम किया करते थे, बचपना तो उनका मर गया था। लेकिन ज्यों ही परियों ने उसे खोला, उनमें आ गया बचपना आ गया। क्या करते हैं बच्चे? लीप, लाफ, रन। बच्चे के तरफ हंसते हैं, दौड़ते हैं, कूदते हैं, फलांगते हैं। और उसके बाद and wash in river and shine in the sun. फिर जो घाटी में जो नदी बह रही थी वहाँ अपना सारा शूट जो काला काला पूरा लग चुका था वह साफ किया और सनशाइन में, सूरज की चमकती धूप में अपने आप को सुखाया, राइट, मतलब अपने आप को प्योर किया। ठीक है, next stanza. Then naked and white, all their bags left behind. They rise upon cloud and sport in the wind, and angel told them if he had a good boy, he had he had have God of his fa- for his father and never want joy. Then naked and white. अब वो पूरे के पूरे तरह से एकदम वाइट क्या है यहाँ पर? प्योरिटी का प्रतीक है, सिंबॉलिक वर्ड है यह, शुद्धता का प्रतीक। वे लोग पूरे शुद्ध हो चुके थे। उनके जो बैग, बैग कौन सा बैग? काम करने वाला बैग, जिसमें कि वे लोग अपना ब्रश वगैरह रखते थे, छुट चुका था उनका पीछे। वे उड़े जा रहे थे। They rise upon clouds. This cloud यहाँ पर सिंबॉलिक वर्ड है, एक बार फिर से उसकी ऊंची कल्पना की है, होप का है, आशा का है। And sport in the wind, वो हवा में क्या कर रहा है? खेल रहा है। And the angel told them, और फिर तब उसे एंजल कहती है, if he had be a good boy, अगर तुम अच्छे बच्चे हो। अच्छे बच्चे कौन होते हैं? जो सच बोलते हैं, जो सही ढंग से काम करते हैं, जो डिसिप्लिन में रहते हैं। तो वो कहता है अगर तुम सच्चे अच्छे बच्चे हो, he had have God for his father and never want joy. Want मतलब यहाँ पर है कमी, नीड। तो ऐसे बच्चों के लिए ईश्वर उनके पिता हैं और फिर उनके जिंदगी में कभी खुशी की कमी नहीं रहती, मतलब केवल खुशियां ही खुशियां रहती है। And so Tom awoke and we rose in the dark and got with our bag and brush to work. Though the morning was cold, Tom was happy and warm. So if all their duty, they did not fear harm. And so Tom awake. यह तो सपने की बात थी। सपना टूटते ही हकीकत के दुनिया में वह टॉम आया।
We rose in the dark, अंधेरे से वो उठ चुका था, मीन्स उसके पास आशा की एक नई किरण आ चुकी थी। And got with our bags and our brushes to work, अपने बैग और ब्रश को लेकर वह काम पर निकला। Though the morning was cold, London की बात है ना, ठंडा प्रदेश है। कहता है हालाँकि वातावरण में ठंडक थी। टॉम वाज हैप्पी, लेकिन टॉम तो खुश था। एंड वॉर्म, वो अपने आप में गर्म भी महसूस कर रहा था। गर्म मतलब यहाँ पर है एनर्जेटिक, वो अपने आप को एनर्जेटिक महसूस कर रहा था। So if all their duty they need not fear harm. क्यों? क्योंकि आज उसे जिंदगी का एक रहस्य का पता लग गया था। और रहस्य क्या था? अगर हम अपना ड्यूटी सही ढंग से करते हैं तो फिर हार्म का डर ही नहीं है। ठीक है, ये, ये लाइन बड़ा ही पंचिंग लाइन दिया है पोएट ने हमें, और वे कह रहे हैं कि सचमुच अगर हम सही ढंग से काम करते हैं तो फिर डरने का नाम ही नहीं है, डर की कोई बात ही नहीं है। तो यह रही आपकी पोम, जिसका कि मैंने line by line, word by word आपको अर्थ बताया। इस पोएट्री का अगर आप राइमिंग स्कीम देखना चाहेंगे तो राइमिंग स्कीम इसका है, जैसे शुरू में ही देखें, यहाँ पर देखिए यंग टंग के साथ राइम कर रहा है, फिर वीप स्लीप के साथ राइमिंग कर रहा है, तो ए ए और बी बी इसका राइमिंग स्कीम है।